माइक्रो ब्लॉगिंग साइट Twitter के नए चीफ एलॉन मस्क ने एक पोल जारी कर यूजर्स में सनसनी फैला दी। पोल के जरिए पूछा कि क्या उन्हें Twitter के सीईओ के पद से इस्तीफा देना चाहिए। मस्क ने वादा किया कि पोल का जो भी रिजल्ट आएगा उसका पालन करेंगे। सोमवार 19 दिसंबर शाम तीन सत्तावन तक आए परिणाम के मुताबिक एक करोड़ सड़सठ लाख अट्ठावन हजार एक सौ इक्यावन लोग इस पोल पर वोट कर चुके हैं और सत्तावन फीसद लोगों ने जवाब में हां कहा। वहीं बयालीस फीसद लोगों ने पद न छोड़ने की अपील की। इससे पहले कयास लगाए जाते कि मस्क जल्द ही Twitter चीफ की कुर्सी को लेकर कोई बड़ा फैसला कर सकते हैं। खुद कहा था कि Twitter के सीईओ के रूप में लंबे समय तक काम नहीं करना चाहते और उन्होंने कहा कि इस पद के लिए किसी और को ढूंढेंगे। इससे पहले 17 नवंबर को मस्क ने कहा था कि Twitter खरीदने के बाद उन्हें कंपनी में बड़े बदलाव करने के लिए अपना काफी समय देना पड़ रहा है। इस कारण मस्क अपनी पुरानी कंपनी टेस्ला को कम समय दे पा रहे हैं। Twitter को ज्यादा समय देने के चलते टेस्ला के निवेशकों की चिंता बढ़ गई है। मस्क ने Twitter में एक बोर्ड का गठन करने का इरादा व्यक्त किया। ये उम्मीद जताई कि इसके बाद उन्हें Twitter पर कम समय खर्च करना पड़ेगा। दरअसल Twitter पर मस्क के ज्यादा ध्यान देने के बाद टेस्ला के इन्वेस्टर भ्रमित हैं। इसलिए निवेशकों की चिंता को दूर करने के लिए मस्क Twitter के नए लीडर की तलाश कर रहे हैं और बोर्ड के गठन का वादा भी इसी उम्मीद से किया था। अब क्या इस वोटिंग के बाद वो बदलेंगे, इस पर सभी की नजर है। लेकिन आइए समझते हैं कि कैसे हुई पूरी डील। Twitter deal जो है वो 2022 में इस साल अप्रैल में हुई थी। 4 अप्रैल को एलॉन मस्क ने Twitter में 9.2 फीसद हिस्सेदारी खरीदी थी। इसके बाद वो कंपनी के सबसे बड़े शेयर होल्डर बन गए। मस्क की हिस्सेदारी को देखते हुए कंपनी ने बोर्ड मेंबर में शामिल होने के लिए इन्वाइट किया था। मस्क ने बोर्ड में शामिल होने से इंकार कर दिया। इसके बाद उन्होंने चौवन दशमलव दो डॉलर प्रति शेयर के भाव से चौवालीस अरब डॉलर में Twitter खरीदने का ऑफर दिया था। शुरुआत में कंपनी ने इस ऑफर को स्वीकार नहीं किया था, लेकिन कुछ दिनों बाद शेयर होल्डर इस डील के तैयार हो गए, जिसके बाद मई महीने में Twitter ने अपनी फाइलिंग में बताया कि प्लेटफॉर्म पर बॉट्स की संख्या सिर्फ पांच परसेंट है। इस पर ही मस्क और parag agarwal, parag agarwal का विवाद शुरू हुआ था। 13 मई को मस्क ने डील को होल्ड कर दिया। इसके बाद 16 मई को मस्क और parag agarwal के बीच बॉट अकाउंट को लेकर बहस हुई। 17 मई को मस्क ने डील होल्ड करने की धमकी दी। 8 जुलाई को मस्क डील से पीछे हट गए। 12 जुलाई को Twitter ने मस्क पर केस किया था। इसके कुछ दिनों बाद मस्क और Twitter के बीच चूहे बिल्ली का खेल चलता रहा। 4 अक्टूबर को मस्क ने यूटर्न लेते हुए एक बार फिर डील को पूरा करने का ऑफर दिया। 27 अक्टूबर को डील फाइनल कर दी गई। और अब क्या मस्क, अ, इस्तीफा देंगे? अगर 24 घंटे बाद भी यही रिपोर्ट रहती है तो यह अपने आप में एक बड़ा सवाल है, क्योंकि इससे पहले भी चाहे डोनाल्ड ट्रंप के अकाउंट को वापस लाने के बाद तो मस्क ने ऐसे ही ओपिनियन पोल करवाए थे और उस ओपिनियन पोल के हिसाब से उन्होंने वापसी करवाई थी डोनाल्ड ट्रंप की। हालाँकि डोनाल्ड ट्रंप अब तक खुद Twitter नहीं चला रहे हैं, उन्होंने कहा कि मेरा कोई इरादा नहीं है, लेकिन एक बार फिर ये ट्वीट डालना और ट्वीट के जरिए लोगों से सवाल पूछना और इस सवाल पर जो जवाब आए हैं, क्या मस्क उसका पालन कर पाएँगे, ये अपने आप में एक बड़ा गंभीर सवाल है। और अगर वो पालन करते हैं तो फिर Twitter का नया सीईओ कौन होगा, क्योंकि पिछली बार जो सीईओ थे पराग, उन्हें तो हटा दिया गया था और अब जो नया सीईओ आएगा, आ, क्या वो कोई और व्यक्ति होगा या फिर एलॉन मस्क जैसा कि इस ट्वीट में लिखते हैं I will abide by the result of the poll, उससे पलट जाएँगे। ये अपने आप में दिलचस्प है। और इसी के साथ फिर बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए aaj tak.